हेलो दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Ganeshayyy world के इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है, आज की वीडियो में हम प्री बोर्ड परीक्षा 2022 कक्षा बारहवीं और विषय रसायन शास्त्र मतलब chemestry ka paper का जो है ना फुल Solution करने वाले हैं। आपको विद पीडीएफ प्रोवाइड करने वाला हूं दोस्तों, ठीक है। तो आपको ये जो पीडीएफ है ना, हमारे Ganeshayyy world का जो आपका टेलीग्राम चैनल है उस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। और हमारा Ganeshayyy world का जो टेलीग्राम चैनल है उस पर आप जाके Ganeshayyy world Telegram पे आप सर्च करेंगे G A N E S H A Y, ठीक है, और W O R L D world, Ganeshayyy world यदि आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर जाकर आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड करा दी जाएगी, आपको पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो यहाँ से आप 70 में से 70 मार्क्स यदि फुल लेकर आना चाहते हैं तो वीडियो को आप देखें, ज़रूर देखें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें, है ना, ताकि सभी के पास ये Solution पहुंच पाए, ठीक है, क्योंकि ओपन बुक एग्ज़ाम तो हो ही रहे हैं, ठीक है। चलो तो बढ़ते हैं, है ना। तो ये आप क्वेश्चन पेपर देख लीजिए पहले, ठीक है। ये सही विकल्प हैं, आपको 7 सही विकल्प मिलेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको 7 सही जो रिक्त स्थान मिलेंगे, इसके बाद आपको जोड़ियाँ मिलेंगी, है ना। एक शब्द में आंसर क्वेश्चन नंबर 5 है, है ना, 6 है, 7 है, तो इस टाइप से सभी क्वेश्चन आपको मिलेंगे, ठीक है। तो विथ Solution के साथ मैं आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, ठीक है। तो आइए अब हम पहुँचते हैं इसके Solution पर और इसके Solution को हम देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो है ना वो सही विकल्प दिए गए हैं, तो सही विकल्प आप देख लीजिए, जिसमें से पहले का जो आंसर सही रहेगा वो आणविक ठोस रहेगा, दूसरे का एम प्लस एन, तीसरे का आपका टिंडल प्रभाव रहेगा और फोर्थ का आपका चुंबकीय पृथक्करण, पांचवे का आपका रहेगा हीलियम। क्या रहेगा? हीलियम, ठीक है। छठवां जो है ना, और छठवें का जो आपका सही आंसर रहेगा वो रहेगा पेनिसिलिन और सातवें का रहेगा एस्प्रिन, ठीक है। तो ये अपने सही विकल्प हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम सही जोड़ियों पर पहुंच, सॉरी रिक्त स्थानों पर पहुंच जाते हैं। तो रिक्त स्थानों में पहले में 2 आएगा, दूसरा में कॉपर अयस्क, तीसरे में सल्फोनीकरण, ठीक है, फिर एस्टा सॉरी एंटा एसिड, फिर आएगा आपका आइसोप्रेन, है ना, फिर आपका सहबहुलीकरण, नेक्स्ट है आपका थर्मोसेटिंग, ठीक है। तो ये सातों रिक्त स्थान हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद हम पहुंच जाएंगे सही जोड़ियां, ठीक है, और एक शब्द में आंसर पर, ठीक है। तो ये सही जोड़ियां हैं और एक शब्द में आंसर। सही जोड़ियों में पहले में आपका धात्विक ठोस रहेगा, दूसरे का सहसंयोजी से मिला देना, तीसरे का नाइट्रोबेंजीन से मिला देना, चौथे का हैलोजन से, पांचवे का स्कंदन शक्ति से, छठवें का एन टू ओ से, सातवें का प्रोटीन से, ठीक है। और एक शब्द में उत्तर भी देना है, तो एक शब्द में उत्तर में पहला प्रथम कोटि, दूसरा आपका सिल्वर नाइट्रेट, तीसरे में एट लगा देना, चौथे में कीटोन, पांचवे में टोलेन अभिकर्मक, ठीक है, H N O three plus H two S O four, peptide one, तो इस टाइप से ये आप ये लगा देना, ठीक है।
आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, यदि आप टेलीग्राम चैनल पे नहीं जाना चाहते तो आप स्क्रीनशॉट लेकर भी बराबर कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो हमारा पाँच है, ये अथवा वाला दिया है, अथवा वाले का आंसर है। अथवा वाले में हमें क्या करना है, मोललता और मोलरता को समझाना है। तो देखो ये मोललता की परिभाषा है, ठीक है। मोललता की विलायक के प्रति किलोग्राम द्रव्यमान में उपस्थित विलेय पदार्थ के मोलों की संख्या मोलरता कहते हैं, ठीक है। और जो आपकी मोलरता होती है इसे हम स्मॉल एम से व्यक्त करते हैं, स्मॉल एम से दर्शाते हैं। इसका जो मात्रक है मोल पर किलोग्राम होता है। तो आप इतना लिखोगे और एक फार्मूला लिख दोगे, इतना ही आपके लिए सफिशियंट है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको इतना ही लिखना है। बट आगे आपको बहुत सारा देखो और भी जो है ना Solution आपको प्रोवाइड कराया है, इतना नहीं लिखना आप, तो बस इतना ध्यान रखना कि आपको इधर तक एक फार्मूला और ये लिख लेना, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारा मोलरता। मोलरता को भी परिभाषित करना है, तो मोलरता को भी आप परिभाषा लिख के कैपिटल एम यहाँ बनाना है, ठीक है। इसका मात्रा जो है ना, है ना वो क्या है आपका, आ, इसका जो इकाई है मोल आ, प्रति लीटर या मोल पर लीटर, ठीक है, ये इसकी इकाई है, है ना, ये अथवा करके भी इकाई दी है, ठीक है। और ये ये सूत्र लिख देना, एक फार्मूला, बस इतना ही लिखना है, इससे ज़्यादा आपको नहीं लिखना है। बाकी आगे तो मैंने और भी प्रोवाइड कराया है आपको, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर भी इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः में हमें भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण में अंतर लिखना है, ठीक है। तो ये भौतिक अधिशोषण और रासायनिक अधिशोषण में अंतर, ये पहला और ये दूसरा, ठीक है, क्योंकि दो ही अंतर लिखने हैं तो दो हमने अंतर लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो स्क्रीनशॉट लेते जाएं, आप लिखते जाएं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो सात है, क्वेश्चन नंबर जो सात है, इस क्वेश्चन नंबर सात में हमें क्या देखा, देखो सामान्य स्थिति में एच सी एल गैस है जबकि एच एफ एक द्रव है, क्योंकि एच एफ के अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध पाए जाते हैं जिससे अणु आपस में संगुणित हो जाते हैं। इतना लिख लिया ना, इतना लिख लिया ना, कोई दिक्कत है? अब यहाँ पर एक लाइन और लिख देना, आप लिख देना जबकि एच सी एल के अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध नहीं हो पाता, जिससे इसके अणुओं का संगुणन आपस में नहीं होता और ये गैस अवस्था में होता है। ये चीज़ और इसमें ऐड कर देना। क्या लिखोगे आप, जबकि एच सी एल के अणुओं के मध्य हाइड्रोजन बंध नहीं हो पा होता, इसलिए इसके अणुओं का संगुणन नहीं हो पाता, फलस्वरूप ये गैस अवस्था में होता। आप इतनी चीज़ और इसमें ऐड कर देना। क्वेश्चन नंबर आठ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठ का भी अथवा है, ठीक है। इसने बोला समूह सोलह के हाइड्राइडों के तापीय स्थायित्व का क्रम लिखना है। तो समूह जो आपका सोलह है, इसके जो हाइड्राइड हैं इनके तापीय स्थायित्व का जो क्रम है वो ये है, सबसे ज़्यादा एच टू ओ का, उससे कम H two S, H two S E, H two T, H two P O. तो ये आपका क्रम लिख देना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर नौ।
ईडीटीए का पूरा नाम, ठीक है। तो ईडीटीए का जो पूरा नाम है वो है एथिलीन डाई एमीन टेट्रा एसीटेट होता है, ठीक है। ये आप इसमें लिख देना, ठीक है। चलो अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर जो दस है, क्वेश्चन नंबर दस का अथवा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी कौन सी, कार्बिल एमीन अभिक्रिया, ठीक है। तो कार्बिल एमीन अभिक्रिया आप बना देना। जब प्राथमिक एमीन को क्लोरोफॉर्म के एल्कोहलिक व केओएच के साथ, ठीक है, गर्म किया जाता है, है ना, तो अत्यंत दुर्गंध युक्त पदार्थ कार्बिल एमीन बनता है। इस अभिक्रिया को हम कार्बिल एमीन अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो आप इस अच्छे से समझ के लिख देना, ठीक है। जब प्राथमिक एमीन को क्लोरोफॉर्म व केओएच के साथ गर्म किया जाता है तो अत्यंत दुर्गंध युक्त पदार्थ कार्बिल एमीन बनता है। इस अभिक्रिया को कार्बिल एमीन अभिक्रिया कहते हैं। ये रिएक्शन लिख देना आप, ठीक है। नेक्स्ट है हमारी मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया। तो ये मस्टर्ड ऑयल आपको अभिक्रिया दिख रही होगी, ठीक है। जब प्राथमिक एमीन को कार्बन डाइसल्फाइड तथा, है ना, मर्क्यूरिक, यहाँ पर मर्क्यूरिक लिखा है, आप मर्क्यूरिक कर लेना, ठीक है। मर्क्यूरिक क्लोराइड के साथ अभिकृत किया जाता है, क्रिया कराई जाती है तो एल्किल आइसोसाइनाइड बनता है, ठीक है। इस अभिक्रिया को मस्टर्ड ऑयल अभिक्रिया कहते हैं। आप अच्छे से इसमें लिख देना, ये इसकी रिएक्शन है, आप रिएक्शन भी देख लो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, डीएनए और आरएनए में अंतर आपको देना है। तो ये डीएनए और आरएनए में अंतर है, ठीक है। ये डीऑक्सीराइबोज शर्करा है और ये केवल राइबोज शर्करा है, दो ही अंतर देना है, तो दो अंतर के हिसाब से आपका कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर ग्यारह हो चुका है। क्वेश्चन नंबर बारह, ये पीड़ाहारी और प्रतिरोधी को समझाना है, ठीक है। तो ये पीड़ाहारी और प्रतिरोधी हैं, ठीक है, आप देख सकते हो, ठीक है। चलो आगे आप स्क्रीनशॉट ले जाइए, लेते जाइए और कंप्लीट इसको करते जाइए, ठीक है। चलो, है ना, क्वेश्चन नंबर जो ग्यारह है एक बार रिपीट हो गया है, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर ये बारह है, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर तेरह, आदर्श और अनादर्श विलयन में अंतर लिखना है, ठीक है। तो आप ये अंतर आदर्श विलयन से धनात्मक विचलन और आदर्श से ऋणात्मक, ठीक है। इसमें ए बी आकर्षण बल, ए बी व बी बी आकर्षण बल दुर्बल होते हैं, इसमें ए बी आकर्षण बल ए व ए बी बी आकर्षण से प्रबल होते हैं। तो आप ये अंतर लिख देना, और भी अंतर ये हैं, तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाना और कॉपी में आप अपनी लिखते जाना, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर चौदह है, प्रथम कोटि अभिक्रिया की कोटि और आणविकता में अंतर, ये भी आप स्क्रीनशॉट लेके आप अपनी कॉपी में लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है हमारा अल्कोहल के विहाइड्रोजनीकरण से, जब अल्कोहल मतलब विहाइड्रोजनीकरण विधि आपको दिखाना है, ठीक है, तो आप विहाइड्रोजनीकरण विधि दिखा सकते हैं। प्राथमिक अल्कोहल विहाइड्रोजनीकरण से एल्डिहाइड बनाता है, तो ये एल्डिहाइड बना दिया, ठीक है। अब ये द्वितीय अल्कोहल है ना कीटोन बनाता है, तो ये कीटोन बना दिया, और तृतीय अल्कोहल है ना एल्कीन बनाता है, तो ये तृतीय अल्कोहल की ये आपकी रिएक्शन भी दी है, आप एक एक करके आप लिख सकते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो सोलह है, रोजनमुंड अभिक्रिया को आपको दिखाना है, तो ये रोजनमुंड अभिक्रिया आपको दिख रही है, ठीक है।
दिख रही है, ये रिएक्शन भी है, ठीक है। नेक्स्ट है एल्डोल संघनन अभिक्रिया को दिखाना है, तो ये एल्डोल संघनन अभिक्रिया दिख रही है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है हमारी हुंसडीकरण अभिक्रिया, ठीक है। तो हुंसडीकरण अभिक्रिया की आप जो थ्योरी है ना वो लिख लो। क्या है, जब वसा अम्ल के सिल्वर लवण को कार्बन टेट्राक्लोराइड के विलयन में लेकर क्लोरीन गैस प्रवाहित करने पर एल्किल हैलाइड बनता है, इस अभिक्रिया को हुंसडीकरण अभिक्रिया कहते हैं। ये लिखना है और मैं यहाँ पर रिएक्शन आपको बना दे रहा हूँ। देखो वसा अम्ल का जो सिल्वर लवण है मेरे भाई वो होता है C H three C double O A G, ठीक है। इसमें क्लोरीन गैस प्रवाहित करना है, ठीक है, कार्बन टेट्रा क्लोराइड के विलयन में लेकर। तो जैसे ही हम करेंगे तो क्लोरीन गैस ए जी सी एल के साथ बाहर हो जाएगा। तो एरो के इस तरफ लिख रहा हूँ, जगह ना होने के कारण मैं यहाँ लिख रहा हूँ, तो ये बन जाएगा आपका ए जी सी एल, यहाँ से सी ओ टू बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये बन गया आपका सी ओ टू। अब बचा हमारे पास C H three C L. तो ये आप पूरी रिएक्शन इसमें लिख देना, ठीक है। क्या लिखोगे थ्योरी, जब वसा अम्ल के सिल्वर लवण को कार्बन टेट्राक्लोराइड के विलयन में लेकर क्लोरीन गैस प्रवाहित करते हैं तो एल्किल हैलाइड मतलब मेथिल क्लोराइड बनता है। इस अभिक्रिया को हुंसडीकरण अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो ये आप लिख लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगली हमारी जो अभिक्रिया है वो है वुर्ट्ज़ अभिक्रिया, ठीक है। तो ये वुर्ट्ज़ अभिक्रिया आपको दिख रही है, ये वुर्ट्ज़ अभिक्रिया आप स्क्रीनशॉट लेके अपनी कॉपी में लिख लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ें, ठीक है। ये आर एक्स है और ये भी आर एक्स है, ठीक है। आर एक्स पहले लिख दिया, आर बाद में लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर 18 है, विशिष्ट चालकता, आणविक चालकता और तुल्यांकी चालकता। तो ये विशिष्ट चालकता है, ठीक है, ये आणविक चालकता है इकाई सहित, है ना, और ये तुल्यांकी चालकता है, ये तुल्यांकी चालकता है इकाई सहित, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन था हमारा लैंथेनाइड और एक्टिनाइड में अंतर। तो ये लैंथेनाइड और एक्टिनाइड में आप अंतर लिख देना, ठीक है। तो ये लैंथेनाइड और एक्टिनाइड में अंतर आप लिख देना। तो इस टाइप से हमारा पूरा पेपर इस Solution के साथ हुआ। इसकी जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम चैनल पे आपको प्रोवाइड करा दूंगा। हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो Ganeshayyy world के नाम से है, ठीक है, G A N E S H A Y W O R L D world, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन करें और आप जाकर देख लें।